हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम बनाएँगे लौकी की मस्त ग्रेवी वाली टेस्टी सब्जी। तो आप वीडियो में देख सकते हैं हमारी ये सब्जी कितनी टेस्टी और मज़ेदार दिखने में लग रही है। अगर आप भी इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ बिना स्किप किए हुए पूरी वीडियो को ज़रूर देखें और एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें। घर में सभी लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए बनाते हैं लौकी की इस टेस्टी सी सब्ज़ी को। तो यहाँ हमने लिया है लौकी, उसे ग्रेटर पर ग्रेट कर लेना है। तो यहाँ हमने मोटे वाले पार्ट से लौकी को ग्रेट किया है। तो यहाँ हमारा एक कटोरी लौकी है ग्रेट किया हुआ, उसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, सात आठ लहसुन की कली बारीक कटी हुई, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से बेसन डालकर मिला लेना है। तो यहाँ हमारा एक कटोरी लौकी है ग्रेट किया हुआ, तो इसमें हम पाँच से छः टेबल स्पून डाल रहे हैं बेसन। बेसन आप अपने अंदाज से डाल लें। एक कटोरी लौकी में हमारा एक चौथाई कटोरी बेसन लग जाता है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसमें मिलाएँगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के हिसाब से। अब हम इसका एक गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लेंगे। गैस पर एक बड़े से बर्तन या किसी कढ़ाई में हम एक गिलास पानी रखेंगे गर्म होने के लिए। उसमें डालेंगे स्टैंड। एक प्लेट पर हम एक टेबल स्पून सरसों तेल डालकर प्लेट पर चारों तरफ से अच्छी तरह से फैला लेंगे। अब इस पे हम डालेंगे सारा बैटर। बैटर को हमें पतला एकदम नहीं करना है, बैटर हमारा गाढ़ा रहना चाहिए। पानी हमारा खौल गया है, अब हम इसमें इस प्लेट को रख देंगे। दस मिनट तक हमें इसे ढककर पकाना है हाई फ्लेम पर। दस मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएँगे और किसी चाकू या फिर आप किसी भी चीज़ से इसे ट्राई करें कि हमारा ये लौकी का बैटर पक गया है कि नहीं। अब हम इसे निकाल कर प्लेट को ठंडा होने के लिए रखेंगे। 10 मिनट तक हाई फ्लेम पर रखने के बाद ये अच्छी तरह से पक जाता है। तो यहाँ हमने लिया है चार मीडियम साइज़ का प्याज। इसे मोटे मोटे टुकड़े में काट कर हम मिक्सी के जार में बारीक पीस लेंगे। उसमें मसाला में हम डालेंगे आठ दस लहसुन की कली, एक बड़ी इलायची, दालचीनी, जीरा, सौंफ, छोटी इलायची, लौंग। बैटर हमारा ठंडा हो गया है। हम इसे इस तरीके से बर्फ़ी के शेप में काट लेंगे। बैटर को एकदम ठंडा होने दें, उसके बाद ही आप इसे काटें, नहीं तो यह प्लेट में चिपकेगा और अच्छे तरह से इसका शेप नहीं होगा। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ हम लोहे के कढ़ाई में इसे फ्राई करेंगे। बहुत कम तेल में और बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है। तो एक तरफ कढ़ाई में हम लौकी की बर्फ़ी को फ्राई कर लेंगे, दूसरी तरफ हम चढ़ाएंगे दूसरा कढ़ाई ग्रेवी के लिए। कढ़ाई में डालेंगे सरसों तेल। गर्म होने पर इसमें डालेंगे फोरन के लिए एक तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा और बारीक पिसा हुआ प्याज। जब तक हमारा मसाला लो फ्लेम पर भुनेगा, हम इधर सारे बर्फ़ी को एक एक करके फ्राई कर लेंगे। प्याज का पानी जलने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी। मसाला को हमें लो फ्लेम पर ही भूनना है। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक पिसा हुआ टमाटर। लो टू मीडियम फ्लेम पर अब हमें टमाटर डालने के बाद मसाला को भून लेना है। बर्फ़ी को एक बार हम पलट लेंगे और इसे थोड़ा सा लाल करके हम निकाल लेंगे कढ़ाई से। इसी तरीके से सारे बर्फ़ी को हमें फ्राई कर लेना है। तो मसाला हमारा चारों तरफ से तेल छोड़ने लगा है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक डालने के बाद मसाला को हम थोड़ी देर तक और भूनेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे मलाई। तो यहाँ हम इसमें दो चम्मच मलाई डाल रहे हैं।
दस दाना चीनी। सभी चीज़ों को फिर से हमें लो फ्लेम पर एक से दो मिनट तक भून लेना है। फिर हम इसमें डालेंगे पानी। पानी यहाँ हम गर्म किया हुआ डाल रहे हैं, इससे ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। इसे ढककर हम थोड़ी देर के लिए खोलने के लिए रखेंगे। जब हमारा ग्रेवी खोलने लगेगा तो हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और दो से तीन मिनट तक ग्रेवी को और खोलने देंगे। इसमें एक एक करके सारे बर्फ़ी को डाल देंगे और गैस का फ्लेम अब बंद करके ढक्कन से ढक देंगे कढ़ाई को। तो आप देख सकते हैं हमारी कितनी मस्त और टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। आप इसे रोटी चावल के साथ एंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you.